नमस्कार दोस्तों, मैं पवन, मेरे चैनल Techy Pawan में आप सबका स्वागत करता हूं। मेरे चैनल पर आपको संपूर्ण मनोविज्ञान, शिक्षा मनोविज्ञान, शिक्षा शास्त्र, बाल विकास, एक्ट्स, राइट्स, एनसीएफ 2005 और जितने भी शिक्षण से संबंधित टॉपिक्स हैं वो सभी मेरे चैनल पर आपको मिल जाएंगे। आप उन्हें प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं। आज का टॉपिक है शिक्षण विधियों की पंद्रहवीं विधि, विचार विमर्श विधि, जिसे इंग्लिश में Discussion Method भी कहते हैं। इसके प्रमुख तथ्य हैं, नंबर वन, यह विधि प्रजातांत्रिक सिद्धांतों पर आधारित है। नंबर दो, व्यर्थ का वाद विवाद या कुतर्क नहीं, बल्कि किसी विषय पर तार्किक एवं ज्ञानयुक्त विचारों के आदान प्रदान की यह विधि। आप ये सोचो कि किसी वाद विवाद को विचार विमर्श विधि कह दिया, ऐसा नहीं होता है। किसी विषय पर तार्किक और ज्ञानयुक्त विचार जब तक आदान प्रदान नहीं होंगे, उस विधि को हम विचार विमर्श विधि नहीं कहेंगे। नंबर तीन, यह विधि चिंतन स्तर अर्थात दिमाग का प्रयोग के शिक्षण अधिगम कराती है, अच्छा अर्थात यह बच्चे के मस्तिष्क का अधिक से अधिक उपयोग कराती है, इसी को चिंतन स्तर शिक्षण विधि कहते हैं। नंबर चार, इस विधि में प्रत्येक छात्र कक्षा का सक्रिय सदस्य रहता है, खुद एक्टिव पार्टिसिपेट करता है ताकि वो विचार विमर्श कर सके। नंबर पाँच, बालकों में चिंतन तथा तर्क शक्ति और वैज्ञानिक सोच का विकास होता है। नंबर छः, स्वतंत्र अध्ययन कराती है। नंबर सात, छात्रों में एक दूसरे की भावनाओं को आदर करने तथा परस्पर विरोधी विचारों को स्वीकार करने की आदत का भी विकास होता है, क्योंकि विचार विमर्श के दौरान सब एक दूसरे की बातों का सम्मान करते हैं और उनके तर्कों का सम्मान करते हैं। नंबर आठ, छात्रों में समालोचनात्मक चिंतन का विकास होता है, अर्थात किसी टॉपिक पर पक्ष और विपक्ष दोनों को वो सुनते हैं, जिससे उनमें समालोचनात्मक चिंतन का विकास होता है। नंबर नौ, इस विधि से छात्रों में आपसी मतभेद, ईर्ष्या, द्वेष की भावना भी जन्म ले सकती है, क्योंकि वो आपस में बहुत तेज कंपटीशन कर सकते हैं। नंबर दस, विचार विमर्श हेतु ऐसे विषय लिए जाएं जिन पर छात्र आसानी से तथ्य संग्रह कर सके। नंबर ग्यारह, डिस्कशन उद्देश्योन्मुखी होना चाहिए, अर्थात विचार विमर्श उद्देश्यपूर्ण होना चाहिए।